नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बच्चों, आज हम लोग वर्कशीट करने वाले हैं क्लास सिक्स की। वर्कशीट नंबर है थर्टी थ्री इंग्लिश के बेटा। तो देखिए, अगर आपको ये वर्कशीट पसंद आए तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तथा हमें सपोर्ट भी करिएगा। चलो बेटा, और बाकी वीडियोस क्लास सिक्स के देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जा सकते हैं। ठीक है बेटा, तो देखिए यहाँ पर read the poem and complete the sentences. तो सबसे पहले आपको सेंटेंस पूरा करना है। I wish I were a hawker, तो मैं क्या करता? तो जैसा उस पोएम में हमने पढ़ा था, रिवीजन के तौर पर हम देख रहे हैं, तो इसको क्या था, spending. I wish I were a hawker spending my day in the road shouting या क्राइंग, चिल्लाता मैं जोर जोर से, क्रिस्टल बैंगल्स, क्रिस्टल बैंगल्स, है ना। I wish I were a gardener, तो इसमें मैं क्या लिखता आगे, digging, D I double G I N G, digging away at the garden, है ना। I wish I were a watchman, इसमें क्या लिखता मैं, walking street all night, walking the street all night. उसके बाद देखिए आपको अगले सेंटेंसेस कंप्लीट करने बेटा। I wish I I were a soldier, तो क्या करता है मैं, serve for my country. I wish I were a soldier comma serve for my country. If I were a chef, तो मैं क्या करता, I cook tasty food, I cook tasty food, है ना। उसके बाद if I were an artist comma I make beautiful pictures, ठीक है। अब देखिए इसके बाद आपको क्या करना है बेटा, जैसे डायग्राम में दिखाई रखा था, रीड द स्टेंजा, आपको स्टेंजा पढ़ना है और साथ ही में वर्ब्स बतानी है जो आपको स्पेस में प्रोवाइडेड है, उस स्पेस के अंदर आपको वर्ब्स बतानी है। तो देखिए क्या क्या बताएंगे हम।
तो देखो भाई इसमें क्या क्या वर्ब्स आएंगी, तो आप अगर इसको पूरा पढ़ेंगे, when I at 4 in the afternoon I come back, तो एक तो कम आएगी बेटा इसमें फॉर्म के तौर पर। From the school I can see, दूसरा आएगा see. The gate of the house that the gardener digging the ground, अगला आएगा digging. He does what he likes, अगला आएगा likes. He soils his clothes with dust, nobody takes, तो अगला आएगा takes. Him to task if he get baked और if he gets baked in the sun और गेट्स वेट, तो गेट्स। उसके बाद आएगा baked, comma, if I wish I were a gardener digging away at the garden with nobody to stop me from, stop और वर और विश, तो wish, were and stop, were and stop. ठीक है बेटा, तो इसी के साथ ही हमारी वर्कशीट पूरी होगी बच्चे। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तथा हमें सपोर्ट करते रहें। धन्यवाद।